दोस्तों ShareTreck में आपका स्वागत है। मैं राज बोल रहा हूँ और आज मैं बात करने वाला हूँ एचआईवी के हिस्ट्री के बारे में। कहाँ से एचआईवी आई, कब आई और कितने सालों से इसके लिए ट्रीटमेंट्स किए जा रहे हैं और किस तरह से ट्रीटमेंट हर दस साल में काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो गई है और किस तरह से आज की तारीख में हम जेनेटिक्स यूज़ करके शायद इसका फुल क्योर पा सकते हैं। तो इसी के बारे में आज का वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, आज हम एचआईवी की हिस्ट्री के बारे में बात करने वाले हैं और सबसे पहले कब आई और किस तरह से एचआईवी का जो है इंसानों के ऊपर प्रहार होने लगा और किस तरह से हमने तरह तरह की दवाइयाँ बनाई और दवाई किस तरह से स्ट्रॉन्ग और सेफ़ बनती गई और आज की तारीख में जीन्स यूज़ करके हम किस तरह से जेनेटिक मेडिसिन बनाकर शायद एचआईवी को ओवरकम कर सकते हैं। जेनेटिक मेडिसिन में E B T one O one गिना जाएगा। और दोस्तों एचआईवी का जो शुरुआत हुई है, ये मेरे ख्याल से जो मैंने लिटरेचर में पढ़ा है, उसके हिसाब से ये शुरू हुई बंदरों में, जिसे कहते हैं सिमियन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस या एस आई वी। तो ये अफ्रीका में जो चिंपैंजीज थे उनमें पाए गए और एक और तरह के बंदर है जिसको मानगाबे कहते हैं, सूटी मानगाबे। और ये जो बंदर हैं इनमें एचआईवी यानी कि एसआईवी हुआ करता था। उस ज़माने में कोई एचआईवी जानता ही नहीं था और कोई उस ज़माने में एसआईवी भी जानता नहीं था। यह सिमियन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस है। और ऐसा कहा जाता है कि ये जो अफ्रीका में जो शिकारी थे, यानी कि अफ्रीकन शिकारी थे, वो किसी तरह से बंदर का खून उनके ऊपर लग गया और उसमें से उनको एसआईवी हुआ और एसआईवी उनके शरीर में बदलकर एचआईवी बन गया। तो ऐसा ऐसा साइंटिस्ट सोचते हैं। और अफ्रीका में कोई कोई लोग बंदर का मांस भी खाते हैं, बंदर का दिमाग खाते हैं। तो ये भी कहा जाता है कि कोई किसी ने ऐसा एसआईवी वाला बंदर को खाया होगा जिसके वजह से उसके अंदर एसआईवी घुस गया। और एसआईवी जब इंसान के अंदर घुस गया तो कहते हैं कि twentieth century, early twentieth century यानी कि 1900 के आसपास वो ये इंसान के अंदर आ गया एसआईवी। और <clears throat> एसआईवी जो है वो जैसे इंसान के अंदर चला गया तो बार बार लोग तो मर जाते थे वगैरह वगैरह, तो वो फैला नहीं इतना क्योंकि वो एसआईवी था। लेकिन बार बार इंसान के अंदर आने के बाद एसआईवी जो है उसने कुछ चेंज कर लिया और एचआईवी बन गया। और उसके दो तरह के स्ट्रेन्स है, एक एच आई वी वन है और एक एच आई वी टू है। एच आई वी वन जो है वो सी सी आर फाइव इस्तेमाल करके शरीर के अंदर जाता है और एक बार वो शरीर में स्थापित हो जाता है अच्छी तरह से, तो फिर वो सी एक्स सी आर फोर भी कभी इस्तेमाल कर लेता है। लेकिन एच आई वी टू जो है वो पहले से ही सी सी आर फाइव और सी एक्स सी आर फोर दोनों यूज़ कर सकता है। तो आप पूछोगे कि फिर एच आई वी टू काफ़ी मात्रा में होनी चाहिए, बिल्कुल गलत। एच आई वी वन जो है वो 95% लोगों में एच आई वी वन है। एच आई वी टू जो है वेस्टर्न अफ्रीका में सिर्फ है, जहाँ पर एक पॉपुलेशन है उसके अंदर ही एच आई वी टू। लेकिन एच आई वी टू इसलिए नहीं फैली क्योंकि एच आई वी वन जो है वो इंसान को पता चल जाता है कि एच आई वी वन हुआ है, तो इसलिए ट्रीटमेंट करके इंसान की जो ज़िंदगी है उसको लंबी की जा सकती है। और उसकी वजह से ये होता है कि इंसान ए आर टी में चला जाता और उसका लोड, वायरल लोड कम हो जाता, लेकिन इंसान की ज़िंदगी लंबी हो जाती है और उस लंबी ज़िंदगी के दौरान इन्फेक्शन दूसरे को दे सकता है इंसान। एच आई वी टू में इंसान को पता ही नहीं चलता है कि उसको एच आई वी हुई है काफ़ी देर तक, जब तक उसको पता चलता है उसकी शरीर एकदम खोखली हो गई होती है और वो एड्स हो जाती है उसको और वो ख़त्म हो जाता है। तो ये इस तरह से जो एच आई वी टू है एक तरह से ख़तरनाक भी है, लेकिन वो ज़्यादा फैलती नहीं है क्योंकि जो भी वायरस है, आप देखोगे कि वायरस का ट्रिक ये होता है कि होस्ट को इस्तेमाल करना है अपने आप को बढ़ाने के लिए, लेकिन होस्ट को मार नहीं डालना है। तो अगर आप देखोगे कि जो भी वायरल फीवर होगी या वायरल कोई और बीमारी होगी, उसमें एक साइकिल होती है कि बीमारी शुरू होती है, फिर वायरस अंदर बहुत अच्छी तरह से रेप्लिकेट हो जाता है, फिर वायरस जो है शरीर के बाहर आता है, दूसरों को इन्फेक्ट करता है और जिसको वायरल बीमारी हुई थी उसका वायरस लोड ड्रॉप हो जाता है और पेशेंट ऑटोमेटिकली ठीक हो जाता है, मरता नहीं है। लेकिन ये स्ट्रेटजी इसलिए वायरस रखती है ताकि वो फैल सके। अगर वायरस ने उसके होस्ट को मार डाला तो अगर होस्ट से दूसरे को वायरस पहुंच नहीं सकी तो वायरस वहीं पर ख़त्म हो जाएगी। तो ये जो है डिफेंस मैकेनिज्म है वायरस के अंदर, इसलिए मोस्ट वायरस वायरल इन्फेक्शन जो है वो सिक्लिकल होते हैं, उनका नंबर ऑफ़ डेज़ होता है कि इतने दिन के अंदर वो पीक होके स्मॉल ड्रॉप होके ख़त्म हो जाएगा। तो कह सकते हैं कि एक हफ्ते का वायरल फीवर होगा या जो भी है डॉक्टर बता सकता है। और ज़्यादातर वायरस, ऐसे वायरल डिजीज़ के लिए कोई दवाई नहीं होती है, जनरली सिम्टम्स को ही मैनेज करके पेशेंट को ठीक कर देते हैं, क्योंकि वो वायरस उनको पता है कि वो शरीर में मल्टीप्लाई करने के बाद वो निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन ये एचआईवी वायरस जो है ये रेट्रो वायरस है। हमें किसी ने पूछा था आ, हमारे कमेंट सेक्शन में कि कोरोना वायरस भी म्यूटेट होती है इतना और उसके लिए वैक्सीन बनाया तो एचआईवी का क्यों नहीं बनाया? तो भाई फ़र्क ये है कि कोरोना वायरस जो है वो रेट्रो वायरस नहीं है, एचआईवी वायरस जो है वो रेट्रो वायरस है। और ये रेट्रो वायरस जो है वो हमारे डीएनए के अंदर शामिल हो जाती है और हमारा सेल जब मल्टीप्लाई होता है वो एचआईवी भी मल्टीप्लाई होता है। तो ये एक पहला नंबर प्रॉब्लम ये है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि कोरोना वायरस जो है उसका सिंगल स्पाइक प्रोटीन है और स्पाइक प्रोटीन जब म्यूटेट होता है तो फिर उसको वैक्सीन बदलनी पड़ेगी, वरना उसी वैक्सीन से चल जाएगा। लेकिन ये एचआईवी वायरस जो है उसका जो कैप्सिड है वो कैप्सिड का प्रोटीन बार बार बदलते रहता है, इसलिए उसके लिए कोई मार्कर तय करना बहुत मुश्किल पड़ता है, इसलिए वैक्सीन बनानी मुश्किल होती है। और एक और फ़र्क यह है कि कोरोना वायरस जो है वो आरएनए वायरस है और वो सिर्फ आरएनए के रूप में रहता है और चले जाता है। एचआईवी वायरस जो है वो आरएनए वायरस है, लेकिन रेट्रो वायरस होने की वजह से वो सेल के अंदर जाने के बाद डीएनए बन जाता है और हमारे डीएनए के अंदर शामिल हो जाता है। तो ये सब फ़र्क है। और कोरोना वायरस और एचआईवी के बीच में गधे और घोड़े की तरह फ़र्क है और इसको समझ लेना चाहिए हमें। तो दोस्तों ये एच I V one और H I V two strains जो है उसमें से एच I V one जो है 95% लोगों को हुई है। और सबसे पहले जो डायग्नोसिस हुई, एड्स की डायग्नोसिस हुई, उस ज़माने में किसी को पता भी नहीं था एचआईवी नाम की कोई चीज़ है। ये नाइनटीन एटीज़ की बात है। नाइनटीन एटीज़ में लोग मरने लगे जिनको इम्यून सिस्टम्स काम नहीं कर रही थी और वो छोटी-छोटी बीमारियों से भी मर जाते थे। तो उसको सिम्टम को डॉक्टर्स ने कहा कि ये एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम है, क्योंकि उन्हें पता नहीं चला कि कहाँ से आ रही है, लेकिन ये पता था कि इनका सी डी फोर सेल सब ख़त्म हो जा रहा है, इनको इन्फेक्शन से फाइट करने का स्ट्रेंथ बिल्कुल नहीं रहता। तो 1983 से लेकर 1984 के अंदर जो टाइम है, तभी साइंटिस्ट लोगों ने पता लगाई कि एक वायरस है जिसके वजह से ये एड्स होता है। तभी भी उन्होंने नाम एचआईवी नहीं दिया था। 1983 में doctor Luc Montagnier, L U C डॉक्टर लुक मोंटाग्निए जो पास्चर इंस्टीट्यूट फ्रांस में काम करते हैं, उन्होंने एक वायरस को निकाला था ढूंढ के, उसको उन्होंने एल ए वी वायरस कहा, लिम्फो हेडेनोपैथी एसोसिएटेड वायरस, उसका शॉर्ट फॉर्म एल ए वी। एक पेशेंट जिसको एड्स थी उसके अंदर से उसने वो वायरस को निकाला और उसी वक्त यूएस में डॉक्टर रॉबर्ट गैलो नाम के एक डॉक्टर है जो National Cancer Institute of United States में काम करते थे, उन्होंने भी उसी तरह की एक वायरस निकाली थी जिसका नाम उन्होंने H T L V dash three यानी कि रोमन नंबर थ्री जो है H T L V dash three ऐसा नाम रखा। उसका फुल फॉर्म था human T cell lymphotropic virus type three. और 1984 में इन लोगों ने सब आपस में साइंटिस्ट ने समझौता कर लिया कि भाई अलग-अलग नाम रखने से अच्छा ये एक ही वायरस है, इसका नाम हम एचआईवी रखते हैं, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। तो उस तरह से हमें पता चला कि एचआईवी नाम की कोई वायरस है, अगर उसकी रोकथाम न किए जाए तो वो एड्स कर सकता है और एड्स हो जाए तो इंसान की मौत हो सकती है। तो इसके वजह से बहुत इम्प्रूवमेंट हो गई हमारे सोच में। और पहला सवाल ये था कि एचआईवी को किस तरह से रोके ताकि एड्स ना हो, और एड्स नहीं होना हो तो शरीर में C D four T cells चाहिए, तो C D four T cells को कैसे बचाएं। ये उद्देश्य से लोग इमीडिएटली दवा के बारे में ढूँढने लगे, क्योंकि उसके पहले तो स्टैंडर्ड ऑफ केयर कुछ भी नहीं था, क्योंकि डॉक्टर्स को पता ही नहीं चल रहा था कि भाई क्या हो रहा है। वो लोग कहते हैं भाई हमारे पास कोई ट्रीटमेंट है ही नहीं, हमें पता नहीं तुम्हारे को क्या हो रहा है, हम तुम्हें बचा नहीं सकते। लेकिन अब उन्हें पता चल गया कि शरीर के अंदर क्या हो रहा है, किसकी वजह से हो रहा है, तो उनको सुराग मिल गया कि चलो अभी अगर ये एचआईवी वायरस के लिए एक वैक्सीन निकाले तो इसको हम बंद कर सकते हैं और एड्स नहीं होगा। तो मिड 1980 से ये काम शुरू हो गई और मिड 1980 यानी कि 1984 के बाद ही शुरू, तुरंत शुरू हो गई, जैसे पता चल गया। सबसे पहले एक ड्रग जो आया था वो था ए जेड टी, जिसका नाम है ज़िडोविडाइन, और इसको अप्रूव किया एफ डी ए ने 1987 में। तो सोच ले कितनी जल्दी से लोगों ने काम किया उस ज़माने में। 1984 को पता चला कि एचआईवी वायरस है और 1987 तक ऑलरेडी एक दवा आ गई थी, और इसको हम मोनोथेरेपी कह सकते हैं क्योंकि ये इकलौती दवा थी जो पेशेंट को दी जाती थी, और उसने काफ़ी हद तक एचआईवी को कंट्रोल किया, लेकिन वो ज़्यादा अरसे तक नहीं कंट्रोल कर पाता था क्योंकि एचआईवी जो है आ, जिसको हम कहते हैं ड्रग रेजिस्टेंट हो जाती है, वो रेजिस्टेंट हो गई ए जेड टी के लिए। तो फिर साइंटिस्ट लोगों ने सोचा भाई अभी क्या करें, तो ये जो मोनोथेरेपी जिसे कहते हैं, जिसमें सिर्फ एक ही एक दवा से ट्रीटमेंट होता है, वो 1980 से 1990 तक चलती रही, और उसमें ए जेड टी जो है वो सबसे मेजर दवा थी जो उन्होंने दिया था। फिर साइंटिस्ट लोगों ने कॉम्बिनेशन थेरेपी की शुरुआत की, क्योंकि तभी तक उनको पता चल गया, काफ़ी हद तक पता चल गया कि एचआईवी किस तरह से मल्टीप्लाई होता है, उसका ट्रांसक्रिप्शन, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन।
ये सब थोड़ी थोड़ी चीज़ें उनको पता चल गई। तो उन्होंने कहा कि अगर हमें पता है कि एचआईवी इस तरह से मल्टीप्लाई होता है तो जगह जगह पर हम उसको अटैक कर सकते हैं, वो अटैकिंग ड्रग बना सकते हैं और उसका सब कॉकटेल बना के हम कॉम्बिनेशन थेरेपी कर सकते हैं। तो रिसर्चर्स लोगों ने उस तरह की दवा बनाई जिसको उन्होंने कहा highly active anti retroviral therapy या H A A R T. और ये थोड़ा काफ़ी इफ़ेक्टिव रहा एचआईवी को सप्रेस करने के लिए, क्योंकि ये एक सिंगल दवाई नहीं थी, ये मल्टीपल दवा थी। तो मिड 1990 तक यही चलता था, यही यूज़ करते थे। उसके बाद आ, नया एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स शुरू हो गए, तो वो डेवलपमेंट शुरू हो गया, क्योंकि अभी साइंटिस्ट को पता चल गया ये तो ट्रांसक्रिप्ट होके डीएनए बन जाता है और डीएनए बन के हमारे आ, हमारे खुद के सेल के डीएनए के अंदर शामिल हो जाता है। तो इसको ट्रांसक्राइब होने से रुकाना है, इसको सेल के अंदर जाने से रुकाना है, इसको डीएनए के अंदर शामिल होने से रुकाना है। तो ये तरह तरह की चीज़ें जो रेट्रोवायरस करती है, जो उन्होंने पहले अटैक नहीं किया था वो अभी अटैक करने लगे, क्योंकि पहले उन्होंने समझा कि ये सिर्फ आरएनए वाली वायरस है, उन्हें पता नहीं चला कि ये रेट्रोवायरस है। जब उन्हें पता चल गया कि रेट्रोवायरस है तो एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी इन्होंने करना शुरू कर दिया और ड्रग फॉर्मुलेशन उन्होंने शुरू कर दिया, जिसमें पेशेंट्स को काफ़ी हद तक राहत मिली। और साथ ही साथ इन्होंने पता लगाया कि एचआईवी जो है ये ड्रग रेजिस्टेंट बन जाता है, तो हम रेट्रोवायरल थेरेपी देंगे या एच ए आर टी देंगे तो भी हमें टाइम टू टाइम पेशेंट को टेस्ट करते रहना चाहिए, क्योंकि अगर एचआईवी वो उनको जो ड्रग्स दिए जा रहे हैं उसके ऊपर रेजिस्टेंट हो गया तो हमें वो ड्रग्स बदलना चाहिए। तो वो हिसाब से रेजिस्टेंस टेस्टिंग भी शुरू हो गया, यानी कि रेगुलर टेस्टिंग करना कि सी डी फोर की मात्रा क्या है, एचआईवी का लोड कितना है, वो देखकर उनको पता चल जाता कि रेजिस्टेंस शुरू हुआ है कि नहीं। और उन्होंने एचआईवी म्यूटेशन और ड्रग रेजिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए ट्रीटमेंट की जो प्रणाली है, पेशेंट को जो ट्रीटमेंट देते हैं उसको भी उन्होंने केयरफुली मॉनिटर किया और उन्होंने हर एक पेशेंट को अलग-अलग कॉकटेल दी जिसके हिसाब से कि उन उस पेशेंट में जो उनको अच्छा जमेगा वो हिसाब से उन्होंने दिया और टेस्ट किया रेगुलरली देखने को कि ड्रग्स काम कर रहे हैं कि नहीं। तो कहने जाओ तो टुक में ये जो एचआईवी का ओरिजिन है ये आई है बंदर के अंदर से, और हमें तब पता नहीं था कि वो एचआईवी है, तो तभी वो एसआईवी थी, simian immuno virus, immuno deficiency virus. आज की तारीख में भी बंदर में सिमियन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस है, जो लैब में एचआईवी के लिए टेस्टिंग करते हैं उन बंदरों में एसआईवी होता है, और एसआईवी पे ही टेस्ट करने के बाद एचआईवी के जो प्री क्लिनिकल स्टडीज़ होती है वो सफल होती है, फिर क्लिनिकल स्टडीज़ में आती है इंसान में टेस्ट करने के लिए। और ये जो ये जो ट्रीटमेंट अभी चल रही है एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी की, तो इसमें बहुत सारे तरह तरह के ड्रग्स हैं जो पहले जो ट्रीटमेंट हुई थी मोनोथेरेपी में उससे बहुत ही उम्दा है और बहुत ही ज़्यादा असरदार है। क्योंकि पहले जो ट्रीटमेंट था वो मोनोथेरेपी था जिसमें एक ही दवा देते थे और एक बार वो दवा को एचआईवी रेजिस्टेंट हो गई, यानी कि वो दवा बेकार, फिर पेशेंट्स को एड्स हो जाता था और पेशेंट्स पेशेंट की हालत ख़राब हो जाती थी। फिर उन्होंने शुरू किया कॉम्बिनेशन थेरेपी, तभी भी उन्हें पता नहीं था कि एचआईवी रेट्रोवायरस है। तो कॉम्बिनेशन थेरेपी में वो सिर्फ वायरस को किस तरह से हम न्यूट्रलाइज करें, उसकी आरएनए को किस तरह से नाश करें, उसी के ऊपर ध्यान देते हुए किया था। फिर उसके बाद एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी आई जिसको कंबाइन करके एआरटी कहते हैं, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी। और उसमें मल्टीपल ड्रग्स एक साथ दिए जाते थे। एक ड्रग ऐसा होगा जो आरएनए जो सेल के अंदर आती है, वो सेल के अंदर आते ही जब वो डीएनए बनने की कोशिश कोशिश करती है तब उसको डिसरप्ट करे। दूसरा ऐसा ड्रग होगा जो अगर आरएनए ने डीएनए बना लिया, वायरल आरएनए ने सेल के अंदर डीएनए बना लिया, तो डीएनए को हमारे डीएनए के अंदर शामिल होने से रोके। तो उस तरह के ड्रग्स भी एआरटी में असेंबल कर दिया गया। और तो इस तरह से तरह तरह के स्टेज हर एक एचआईवी के लाइफ साइकिल में उसको बाधा डालने के लिए जो ड्रग्स होती है उसका कॉकटेल बना के एआरटी बनाया गया है, जिसकी वजह से बहुत सारे पेशेंट्स को आराम मिलती है और सुविधा मिलती है और सामान्य आदमी की तरह जीने के लिए उतनी लंबी आयु मिल जाती है। लेकिन दोस्तों, एआरटी में साइड इफ़ेक्ट्स होती है, ये तो कोई इनकार नहीं कर सकता। बोन डेंसिटी कम हो सकती है और किडनीज़ को तकलीफ़ हो सकती है। अलग अलग पेशेंट में अलग अलग तरीके से साइड इफ़ेक्ट हो सकती है अलग अलग दवाइयों की। तो इसलिए क्या है कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अगर किसी को एचआईवी हो जाए या डाउट हो कि एचआईवी है तो तुरंत डॉक्टर के पास जाके चेकअप करा ले और जल्दी से जल्दी जाकर एआरटी शुरू कर ले डॉक्टर के सलाह के साथ, क्योंकि इसमें शर्माने से आपका सी डी फोर ख़त्म हो जाएगा, आयु बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बाद में एचआईवी की दवाइयाँ भी उसमें असर करने को मुश्किल मुश्किल पड़ेगी, ड्रग रेजिस्टेंस होने का चांस बढ़ जाएगा। इसलिए तुरंत जाकर डॉक्टर से बात कीजिए, कोई शर्माने की बात नहीं, क्योंकि जीवन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप शर्मा कर एक दो महीना घर पे बैठे रहोगे तो बहुत नुकसान हो सकता है। तुरंत जाकर डॉक्टर से बात कीजिए, कहिए कि आपको शक है कि शायद आपको एचआईवी हो, और वो टेस्ट, ब्लड टेस्ट कराएंगे, उसके ऊपर से वो डिसीशन देंगे आपको। और अगर एचआईवी है तो वो एआरटी जो प्रिस्क्राइब करते हैं उसको रेगुलर टाइम टू टाइम लेना चाहिए। हर रोज़ जितने बजे लेने को कहते हैं हर रोज़ उतने बजे लेना चाहिए, एक भी दिन का ब्रेक नहीं होना चाहिए उसमें। और टाइम टू टाइम जैसे डॉक्टर कहते हैं वैसे जाकर ब्लड टेस्ट कर लेना चाहिए ताकि रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है कि नहीं वो पता चल जाए, और केयरफुल रहना चाहिए इंसान को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों एचआईवी इसलिए बढ़ रही है इंसान के अंदर, इसलिए मैं बढ़ रही है तो नहीं कहूँगा, एचआईवी एक्चुअली आजकल कम हो रही है क्योंकि एआरटी चल रही है, उसके वजह से वायरल लोड कम है इंसान में। लेकिन अगर इंसान ने परहेज रखा और केयरफुल रहे तो एचआईवी बिल्कुल इंसान से निकल जा सकती है, क्योंकि एचआईवी को इंसान की ज़रूरत है एक इंसान से दूसरे इंसान में जाने के लिए। लापरवाही की वजह से एचआईवी बढ़ रही है एक इंसान से दूसरे इंसान के अंदर। लेकिन अगर एआरटी रेगुलरली लिया जाए और जिनको एचआईवी है वो दूसरों को बचाए कि उनसे संभाल के रहे ताकि दूसरों को एचआईवी ना हो जाए, तो इंसान के अंदर से तो एचआईवी हंड्रेड परसेंट निकल जाएगी। फिर सवाल आता है कि एचआईवी क्या दोबारा इंसान में आ सकती है? हाँ, ज़रूर आ सकती है, क्योंकि जब तक बंदरों में एचआईवी है और बिल्लियों में भी एचआईवी हो सकती है, इसको फिलाइन फिलाइन एचआईवी कहते हैं। तो बंदरों में एचआईवी हो सकती है, इसलिए बंदरों में जो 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 लोग बंदर का शिकार करके खाते हैं उन्हें उसे बंद करना पड़ेगा और बंदरों को जंगल में रहने दे, बंदरों के साथ छेड़छाड़ न करे, तो इंसान में दोबारा एचआईवी आने की संभावना बिल्कुल निकल जाती है। तो दोस्तों इंतज़ार इस बात का है है E B T one O one और A G T one O three जो है वो इस तरह का रिलीफ प्रदान करे ताकि जिनको एचआईवी है वो सामान्य आदमी की तरह जी सके और उनके अंदर एचआईवी का वायरल लोड बिल्कुल लो रहे, और इस पीढ़ी में जितने लोगों को एचआईवी है उनके बाद अगले पीढ़ी में किसी को एचआईवी ना हो, इसकी उम्मीद रखें। और या मुझे लगता है कि भविष्य में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। ये अगले चार पाँच साल के अंदर तो फंक्शनल क्योर आ ही जाने वाला है और जिनके पास उतनी सारी क्षमता है वो लोग तो पहले तुरंत वो ले लेंगे, और जैसे ही फंक्शनल क्योर आ जाएगा एआरटी जो है बहुत ही सस्ता हो जाएगा। ऐसे भी बहुत जगह पर फ्री में मिल रही है, तो आ, सब एचआईवी पेशेंट्स के लिए बहुत ही अनुकूल परिस्थिति हो जाएगी जिसमें आ, उनका जीवन जो है उसका रक्षण हो सकता है और उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो काफ़ी सुधर सकती है और जीवन से ज़्यादा अपेक्षा रख सकते हैं हर एक चीज़ के लिए जो उनको करना है। तो दोस्तों इसके साथ मैं ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ, लेकिन ये भी बता दूँ कि आगे चलकर जो वीडियो आने वाले हैं उसमें मैं एआरटी के हर एक दवा के बारे में अलग-अलग वीडियो बनाने वाला हूँ, ताकि आप उनमें से कोई भी एआरटी ले रहे हो तो आपको पता चल जाएगा कि वो किस तरह से काम करती है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है और उस साइड इफ़ेक्ट्स को से बचने के लिए आपको क्या क्या कर सकते हैं आप। तो उसके बारे में मैं आपको डिटेल्स दूंगा विश्वसनीय सूत्रों से निकाल कर।
तो इसके साथ वीडियो मैं यहीं समाप्त करने वाला हूँ, लेकिन दोस्तों हमें हमारे चैनल मेंबरशिप को बढ़ाना है। इंग्लिश में ऑलरेडी हम पाँच हज़ार पहुँच चुके हैं, हिंदी चैनल में भी पाँच हज़ार सब्सक्राइबर्स चाहिए। हमें हंड्रेड हंड्रेड मेंबर्स चाहिए साल के अंत तक, हमारे पास सिर्फ पंद्रह है। तो आप जल्द से जल्द ज्वाइन बटन दबाकर मेंबर बन जाइए और इस चैनल को आर्थिक सहायता दीजिए ताकि हम एचआईवी प्रोग्रामिंग जारी रख सकें। इसके साथ वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद।